Good morning students, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Impact of Jet Impact of Jet जो टॉपिक है वो हमें पढ़ने के जुरोती इसलिए है कि basically जब किसी टर्वाइन से, किसी प्लेट से फिक्स्ड हो या मूविंग प्लेट हो तो उसमें जब water टक कराता है तो water x direction y direction में basically कितना force लगाता है ये पता करना रहता है ठीक है तो माना कि water in the form of jet is strike on any surface यानि कि water जो है किसी surface पे jet के form में strike कर रहा है अब हम इसमें पहले एक velocity ले ले लेते हैं भी आई यानि कि velocity of water just before striking फिर हम ले ले लेते हैं भी final यानि कि velocity of water just after striking यानि कि पानी जब टकराने से पहले की velocity यानि कि भी initial और भी final water की या पानी की उस plate में या termine में टकराने के बाद की जो velocity है वो होता है भी final अब हमें यहाँ पर देखना है by Newton Second Law Newton Second Law के according जो net force होता है वो होता है rate of change of momentum ठीक अब यानि कि F net जो है वो हो जाएगा M यानि कि mass per unit time into V initial of water minus V final of water ठीक है तो जो हमारा F net का formula हो जाएगा वो हो जाएगा V initial of water और V final of water यह है important यह है formula यह बार बार काम आएगा F net is equal to mass into V initial minus V final अब यहाँ पर बस एक बहुत जादा important चीज़ है कि जो velocity हैं दोनों initial और final यह हम उसी direction की लेंगे जिस direction का हमें force निकालना है यानि कि जब हमें X direction में पानी दोरा लगाया गया force निकालना है तो हमें initial और final velocity water की X direction की लेनी है similarly for the Y direction अब हम अपना पहला case देखते हैं हमारे पहले case में पानी जो है nozzle से निकलता है water jet form में nozzle से निकलता है और एक fixed perpendicular plate पे जाके टकराता है ये देख सकते हैं आप ये पानी यहां से भी velocity से निकला और perpendicular plate में जाके टकराया ठीक इसके बाद ये तो पानी जाके टकराया इसके बाद पानी जो है ऐसे करके इस डारेक्शन से और ऐसे करके इस डारेक्शन से बाहर निकल जाता है तो अब हमें ग्यात करना है इसमें कि जो net force है इस पानी ने कितना net force इस fixed plate में लगाया है हमें ये पता करना है अब हमें तो पता ही है कि जो f net होता है वो होता है mass into b initial minus b final अब हम x direction का force निकलते हैं तो x direction के force निकलने के लिए हमें जो initial velocity है पानी की वो x direction में और जो final velocity है पानी की वो भी x direction पता करना होगा अब हम इस diagram से देख रहे हैं कि जो पानी की initial velocity है निकि पानी की टकराने से पहले plate में जो velocity है x direction में वो ये है v velocity ये velocity ये है x direction में ठीक और जो x direction है फाइनल velocity है water की वो zero है क्योंकि टकराने के बाद पानी एक्स direction में जाई नहीं रहा है कोई velocity ही नहीं ठीक टकराने के बाद पानी ऐसे जा रहा है और ऐसे जा रहा है x direction में जाई नहीं रहा है ठीक, यानि कि जो अपना x direction force हो जाएगा, f x वो हो जाएगा, m into v initial minus v final v initial जहाँ, जैसे कि मैंने इधर लिख दिया, v initial v के बराबर हो जाएगा और जो v final x direction में वो 0 हो जाएगा, यो कि कोई भी velocity के component final में final velocity component x direction में ही नहीं तो जो final force आजाएगा एक stationary fixed perpendicular plate में, x direction में पानी दोरह लगाएगा force है, वो जाएगा f x बराबर, rho यानि कि density of water, into a, यानि कि cross sectional area of jet, into b square, यानि कि initial velocity का square ठीक, अब हम इसी में दूसरा case देखते हैं हमारा जो पानी है, वो jet के form में nozzle से निकल कर, एक fixed inclined plate ये plate है हमारी inclined plate में b velocity से जाके, हमारा पानी टकरा रहा है, ठीक plate हमारी कैसी है, fixed है, लेकिन plate कैसी है, inclined है अब इस तरह के case पे हमें निकालना है कि इस पानी के दूआरा लगाया गया जो net force है, x डारेक्शन में क्या होगा, यनि कि ये हो गया, एक्स डारेक्शन में और इसी पानी के दूआ वाई डारेक्शन में कितना force लगाया गया है। ठीक, कोकि plate inclined है, इसलिए यह जो पानी के कारण है X direction, Y direction दोनों का force हमें निकालना है इस तरह केस में सबसे सही तरीका है इस तरह के केस को solve गरने का सबसे सही तरीका है हम जो inclined plate है उसके perpendicular velocity का component निकाल लेते हैं इसके कारण क्या होगा हम जब perpendicular component velocity का निकाल लेंगे तो हम perpendicular force निकाल पाएंगे और फिर उस perpendicular force को जैसे कि यह perpendicular force हो गया यह perpendicular force हो गया इस surface के और फिर हम इस force के दो component ले लेंगे F X direction में F Y direction ठीक तो इससे हमें दो अलगला force बार बार नहीं निकालने पड़ेंगे हम surface के perpendicular force निकाल लेंगे योगया surface के perpendicular force और फिर हम उसके दो component ले लेंगे x direction में और y direction में अब जो भी component है जो भी है velocity component वो थीटा एंगल पे है थीटा एंगल पे है surface से तो हम इसका perpendicular component लेते हैं और इसके लिए मैंने अलग से diagram बनाया हुआ है इसमें ठीक तो ये हमारा हो गया था surface ये हो गया है हमारा surface इस पे ये है velocity कर जिस velocity से पानी आ रहा है ये हो गया अब इस भी का perpendicular component लेना है हमें इस surface को पर तो हमने उसे x माल दिया है ठीक ये हो गया perpendicular velocity का component ठीक हमने उसे क्या माल लिया है x अब x मान दिया है और हमारा velocity जो भी है जो की x direction में है और यानि कि इस line जो velocity है और ये जो surface है इन दोनों के बीच के अंगल कितना है थीटा तो जो x हो जाएगा वो हो जाएगा भी sin theta और यही x क्या है यही जो velocity है ये कौन सा component है ये है परपेंडिकुलर टू सर्फिस है ठीक है यह इस सर्फिस के परपेंडिकुलर है ठीक है तो हम इससे क्या पता चल लाएगा हमें F perpendicular to the surface F perpendicular to the surface क्या आ जाएगा M into V sin theta और यह तो initial velocity हो गई पानी की और जो final velocity है component perpendicular में कोई भी नहीं है यानि कि V sin theta minus 0 हो जाएगा तो जो normal force आएगा हमारा normal force जो हमारा आ जाएगा वो हो जाएगा rho A V square into sin theta तो यह क्या आ गया यह तो हमारा यह तो आ गया हमारा F N rho A V square rho A V square into sin theta अब हम इसका X direction में component ले लेंगे तो F X आ जाएगा और Y direction में component ले लेंगे तो F Y आ जाएगा और ultimately हमें यही निकालना है तो F X कितना हो जाएगा rho A V square sin theta और F Y क्या हो जाएगा rho A V square sin theta into cos theta क्यों यह देखी यह हो गया अपना यह component तो हमने निकाल लिया यह component हमने निकाल लिया ठीक F N sin theta यानि cos 90 minus theta तो sin theta हो जाएगा और F Y क्या हो जाएगा F N cos theta और F N का मतलब हमें पता है F N हमने निकाला हुआ है तो आप इसमें put कर देंगे तो आप F X निकाल लेंगे और F Y निकाल लेंगे अब हम अपनी next plate देखते हैं जिस पे jet strike कर रहा है एक particular velocity से तो जो हमारा जो next problem है इसमें क्या होता है जो plate है हमारी यह fix नहीं है बलकि यह plate जो है hinge है यह plate जो है hinge है hinge का मतलब पहले हमारी plate ऐसी थी अब जब इसमें भी velocity से यह भी velocity से पानी जाकर टकरा रहा है यह भी velocity से पानी जाकर टकरा रहा है तो हमारी plate ऐसी हो जा रही है ठीक arguing that एक theta angle से हमारी plate inclined हो जा रही है क्योंकि हमारी plate हो fixed नहीं है वो hinge है अब पहले plate यानि कि हमारी ऐसे थी अब plate ऐसे हो गई है तो जो A point था A ये point जहां पर B velocity से टक्रारा था पानी अब वो plate hinge होने कान shift होके यहां चला गया है A dash पर ठीक A dash पर चला गया है तो सबसे पहले हम और हमने यहां पर ये consider किया इस case में कि जो B-velocity से पानी टकरा रहा है वो center पे pipe की pipe की total length के center पे टकरा रहा है यानि कि उसकी center of gravity CG पे टकरा रहा है और हमें पता है जो weight लगता है वो कहाँ पे लगता है? CG पे और ये plate क्या है? plate का एक weight है जो कि कहाँ पे लग रहा होगा? CG पे लेकिन अब जब इसमें पानी B-velocity से टकरा रहा है तो जो इसका A-point है ये A-point है ये जाके A-डेस पे shift हो गया है यानि कि अब जो आपका mg force है weight का force कहाँ पे लगेगा? A-डेस पे लगेगा similarly जो पानी है वो B-velocity के कारण जो force लगेगा पानी के द्वारा वो कहाँ लगेगा? जहां पे पानी टकरा रहा होगा तो पानी तो यहां से जा रहा है सीधे यहां पे टकरा रहा है यानि कि इस point पे? B-point पे ठीक? तो पानी कारण द्वारा जो लगाया गया force है वो B-point पे लगेगा और जो weight के कारण point जो force लगेगा rod की या hinge plate की weight के कारण जो force लगेगा वो A-dash पे लगेगा ठीक? और अब अपन क्या करते हैं? अपन मान लेते हैं equilibrium condition ठीक? equilibrium condition मतलब कि जो moment आएगा आपके weight के कारण और जो moment आएगा पानी के द्वारा लगाएगा force के कारण ओ point के बाउट वो दोनों equal होंगे ठीक है क्यों? क्योंकि जो mg कारण force लग रहा है यानि कि weight के कारण उसकी direction और जो पानी के velocity के कारण एक force लग रहा है पानी के टकराने कारण एक force लग रहा है उसकी दूसरी direction यानि अगर equilibrium में रखना है तो दोनों point का जो movement हों equal होना चाहिए ठीक अब अपन point A- यानि कि जहां पे mg force लग रहा है ये mg force लग रहा उसका free body diagram मनाते है तो A से तुरंत नीचे नीचे आएंगे तो mg लग रहा है तो हम इसका एक component ले लेते हैं mg का जो कि O A- के perpendicular हो यानि कि ये component ठीक O A- के perpendicular हो और जो कि हो जाएगा mg sin theta और इसी mg का एक और component होगा mg cos theta जो कि O A-line के parallel होगा और जो कि O से गुजर रहा होगा यानि कि जब हम movement लेंगे mg cos theta का O के बाग और 2 जीरो हो जाएगा क्योंकि दोनों के बीच के distance रहेगी नहीं क्योंकि O से गुजर रहा है ठीक similarly हम B-point पे आते हैं उसकी free body diagram मनाते है तो B-point कौन सा पानी point है जहाँ पे पानी जाके टकरा रहा है यानि कि point वह point है जहाँ पे पानी कारण फोर्स लगेगा ठीक तो पानी के कारण चुकि पानी तो x डारेक्शन फ्लो कर रहा है तो हमको यह हो जाएगा पानी कारण लगाएगा फोर्स हम इसका एक component ले लेते हैं जो कि f नॉर्मल लेगा यानि कि उस surface के नॉर्मल जो कि plant of hinge plate move हो के जिस direction में चली गई है जिस position में चली गई है उसका एक normal component ले लेते हैं f नॉर्मल अब अपन f नॉर्मल ले लेंगे तो अपन को f x और f y का moment लेने जुरूत नहीं है क्योंकि f normal के ही दो component होते हैं f x और f y अब हमें f normal और mg sin theta का moment लेना है o point के about ठीक moment क्या होता है force into perpendicular distance between जिस point के about हम moment ले रहे हैं और जहां पर वो force लग रहा है तो हमने एक point लिया है एक force लिया है mg sin theta और इसके o के about moment ले रहे हैं इन दोनों के बीच perpendicular distance कितनी है x यानि कि mg sin theta into x ठीक है वो हमने यहाँ पर लिख दिया है similarly हमने एक force लिया है f normal यह है f normal और इसके और o point के बीच अगर यह distance अगर यह distance x है तो यह distance क्या हो जाएगी जोमेट्री से x upon cos theta और यही x upon cos theta क्या है perpendicular distance यह distance perpendicular distance between f n and o यानि कि mg sin theta into x equal to हो जाएगा f normal into x upon cos theta ठीक अब अब हम देखते हैं f n कैसे निकलेगा तो हमें पता है f n निकालने के लिए mass into velocity का component force के direction में जो कि अगर यह भी velocity की direction है यह हमाई भी velocity की direction है तो उसका component f n की direction में क्या हो जाएगा v cos theta क्या हो जाएगा v यानि कि अगर यह v की direction है तो यह normal force की direction में क्या हो जाएगा velocity component क्या हो जाएगा v cos theta ठीक v cos theta हो जाएगा तो f n क्या निकलाएगा m into v cos theta minus 0 ठीक है m क्या होता है rho into a into b तो f n क्या हो जाएगा rho a b square into cos theta यानि कि equation 1 और 2 से अगर अपन theta निकाले तो यह हो जाएगा जो कि बहुत ही आसान है तो हो जाएगा sin inverse into rho a b square upon mg तो इस case में जो main चीज है वो देखने के लिए यह है कि हमें सबसे पहले mg यानि कि weight के कारण जो moment है o point के बाउट वो लेना है और जो force water लगा रहा है उसके कारण जो moment आएगा हमें वो लेना है और equilibrium condition में दोनों ही moment के जो value है वो बराबर होना चाही दोनों को हम बराबर करेंगे और theta की value हो जाएगी इस case में हमने consider किया है कि पानी भी velocity से जो हमारी hinge plate है उसके cg पे टक्रा रहा है ठीक है और वो distance हमने x दिये रखा है ठीक है यह distance हमने x यह distance ले रखी है water की टक्राने से पहले और जो total distance है plate की वो हमने क्या ले रखी है L ठीक अब हम अपना अगला case देखते हैं इस case में जो है हमारा पानी जो है curve plate के center पे जाके टक्रा रहा है curve plate के यह जो plate है यह जो plate है यह हमाई curve है और जो पानी है वो इसके center पे जाके टक्रा रहा है हमारी यह curve plate है जो fix है यह इसमें किसी भी type का moment नहीं होगा नहीं पानी भी velocity टक्राने के बाद इधर से और इधर से निकल जाता है, ठीक है? हमने क्या कांसिडर किया है इस सारे केसिस में कि फ्रिक्षन जो है, यानी कि जब वाटर आपके प्लेट पे फ्लो हो रहा होगा, तो जो फ्रिक्षन है वो अपन जिरो लेंगे, यानी कि जिस वेलोसिटी से पानी टकरा रहा होगा उसी वेलोस्टी से प्लेट में मूप करत वे बाहर निकले गाए यहां पर पानी भी वेलोस्टी से टकरा है यहां भी वेलोस्टी से निकल गया तो अब यहां पर भी वेलोस्टी तो जो है वो यह होती है अपनी एक्ष डारेक्शन और यह तो पानी भी विलॉस्टी से तकराया तो मतलब तकराने से पहले तो पानी एक दारेक्शन लेकिन तकराने के बाद तो पानी थीटा इंगल पे चला गया यह यह इसके दो component होंगे, एक x direction, negative x direction में, ठीक है, यह है आपकी positive x direction, और यह है आपकी positive by direction, ठीक है, यह मानि पॉजिटिव x direction और by direction मनाय हुआ है, तो पानी जो है x direction का जो component होगा final velocity का, यह ठकराने के बाद का, वो होगा minus b cos theta, यह है minus direction, और जो perpendicular component होगा by direction में, वो होगा b sin theta, और यह कैसा है, plus, ठीक, तो अब हमें force निकालना है, कि इस पानी के द्वारा, x direction और by direction में, कितना force लगाया जाएगा, ठीक है, तो हमें पता है, f क्या होता है, जो force लगता है, सबसे पहले हम x direction force देखते हैं, तो x direction force होगा, m into initial velocity component in x direction, और x direction में भी velocity है, टकराने से पहले, minus, टकराने के बाद x direction में, velocity का component, और यहाँ पर velocity component क्या है, x direction में, टकराने के बाद, वो है, b cos theta, लेकिन कैसे, minus, ठीक, तो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, f equal to, m into b minus, और minus b cos theta, minus b cos theta क्यों हुआ, क्यों होगा, क्योंकि वो minus x direction में, तो fx क्या आगया, rho a b square into 1 plus cos theta, similarly, अगर अपन by point में देखें, तो टकराने से पहले, सिर्फ x component है, velocity का by कोई component नहीं है, यानि कि टकराने से पहले by direction क्या velocity है, water की, 0, टकराने के बाद, water की by direction क्या velocity है, b sin theta और वो भी क्या है, plus, क्यों, क्योंकि वो positive y direction में, यानि कि क्या हो जाएगा, हमारा by direction force, m into 0, 0 क्यों, क्योंकि by direction में, टकराने से पहले कोई component नहीं है, minus b sin theta, यानि by direction में, velocity का component, जो कि है, b sin theta तकराने के बाद, यानि f by क्या जाएगा, minus rho ab square into sin theta, ठीक, उमेद करता हूँ, आप लोग को समझ में आया होगा, अब हमारा जो अगला case है, वो है, water जो है, फिर से curve plate, जो की fix है, उस पे तकरा रहा है, लेकिन इस बार जो water है, वो center पे नहीं तकरा रहा है, एक particular end पे टकरा रहा है, plate के और दूसरे end से निकल जा रहा है, यानि कि पानी यहां से घुस रहा है, यहां से निकल जा रहा है, ठीक, अब पानी यहां पे घुस भी रहा है, एक particular angle के साथ, theta angle के साथ, देख सकते हैं अब diagram में, अब पानी निकल भी रहा है, theta angle के साथ, हमने आप inlet और outlet के जो angle दे रखे हैं वो same मान रखे हैं ठीक है तो x direction में जिस initial velocity component क्या हो जाएगा v cos theta और यह positive होगा क्योंकि positive x direction में by direction हो जाएगा v sin theta और यह positive होगा क्योंकि positive y direction में अब निकलते समय x direction में क्या component होगा v cos theta जो कि negative हो जाएगा क्यों क्योंकि यो negative x direction में है और y component निकलते समय velocity का क्या होगा b sin theta और ये positive direction में इसलिए plus b cos theta हो जाएगा b sin theta हो जाएगा ठीक तो हमें velocity के entry करते समय x direction और by direction के component मिल गए और velocity के exit यानि टकराने के बाद ये दो component मिल गए x direction और by direction और उनकी हमें प्लास होंगे अब हम इसमें निकलते है f x क्या हो जाएगा m into velocity का component x direction में टकराने से पहले minus velocity component x direction में टकराने के बाद तो हमारा f x आ जाएगा तो ये हो जाएगा f x similarly by direction में टकराने से पहले का component और by direction टकराने के बाद का component अब f y 0 क्यों आ रहा है अपन ये समझते हैं अब यहां पर हम देखते हैं कि by direction में टकराने से पहले जो velocity है वो है b sin theta ठीक यानि कि m into b sin theta minus टकराने के बाद velocity का component by direction है फिर से b sin theta और ये भी positive है यानि कि b sin theta minus b sin theta और जो कि दोनों एक दूसरे कट करके जीर हो जाएंगे इसलिए by direction में velocity एक component हमारा जीर हो आएगा इस case में ठीक अब हम अपना एक थोड़ा सा tough case देखते हैं जो कि बहुत ज्यादा important है ये हमारी tangential flow runner है और यही जो velocity के diagram बनेंगे हमारे inlet पे outlet पे यही जो formula आएंगे यही हमारे different impulse और reaction termines में भी काम आएंगे इसलिए हमें इसे काफी ध्यान से देखना है इस case में हमारे पास एक tangential flow runner है जो कि n round per minute से घूम रहा है उसकी एक particular initial velocity होगी यानि कि entry करते है समय time u round और एक u2 होगी जो कि जब पानी exit कर रहा होगा तो हमारे runner की velocity होगी तो u1, u2 क्या होगए runner की यानि कि जो blade है जो कि moving blade है जो कि n rpm से move कर रहा है उसकी velocity होगी फिर हमारे इस runner की blade में पानी भी velocity से nozzle से निकल कर आ रहा होगा ठीक और भी 2 velocity से निकल रहा हो तो भी 1, भी 2 कैसी velocity होगई कि नोजल से जिस velocity से पानी निकल रहा है वो हमारे भी 1 हो जाएगी और जिस velocity से हमारा पानी runner से निकल रहा है water की velocity जो है वो भी 2 हो जाएगी यह हो जाएगी हमाई B1 यह मैंने दोनों इनलेट और आउटलेट के विलोश्टी डेगना मा लग लग बना दिये हैं बड़े तरीके स्ताकि समझ में आए ठीक तो यह हो गई हमारी U1 U2 यानि की विलोश्टी आफ ब्लेड हो जाएगी इनलेट और एक्जिट पे वाटर के फि जब पानी उसमें टकराने वाला होगा तो उसकी खुद की एक विलोश्टी रणर के ब्लेड की होगी यानि कि यहां पे क्या होगा यहां पे आएगा रिलेटिव विलोश्टी का कंसेप्ट क्यों यहां पानी की एक विलोश्टी है और पानी जिस चीज़ पे टकराने वाला उसकी खुद की एक velocity है यानि कि यहाँ पानी आपके runner के blade से भी velocity से नहीं टकराएगा वो approach तो करेगा भी velocity लेकिन टकराएगा किस velocity से एक relative velocity से जिसको हम क्या कहेंगे relative velocity at inlet BR1 similarly BR2 आएगा relative velocity at outlet ठीक अब जब पानी भी velocity से नोजल से निकल रहा होगा तो एक particular angle पे निकल रहा है तो हमने उस भी velocity के दो component ले रखे एक component इस भी का होगा x direction में component x axis में component v1 और by direction में एक component होगा v1 यह inlet पहुजाएगा और v2 भी एफ 2 outlet पहुजाएगा तो क्या है यह v1 जो की velocity भी का x direction में component है और v1 जो है वो भी का भी velocity का y direction में component तो v1 को हम क्या कहेंगे velocity of whirl at inlet velocity of whirl मतला पानी भी velocity से approach कर रहा है तो जो v1 है वो भी velocity का वो component है जो आपके runner को rotate यानि की whirl velocity प्रदाय करेगा प्रदान करेगा भी एफ क्या है भी एफ velocity का water की inlet velocity का v1 वो component है जिस component से flow हो रहा होगा water आपके runner की blade में इसलिए उसको क्या कहते है velocity of flow VW1 क्या हो जाएगा water velocity at inlet VF1 क्या हो जाएगा flow velocity at inlet similarly आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे different angle alpha theta phi और बीटा यह angle भी बहुत important है तो यह हो गया हमारा velocity triangle at inlet और यह हो जाएगा जब पानी बाहर निकल रहा होगा velocity triangle at outlet अब हमें इसमें देखना है ठीक है तो VW1 पता चल गया VF1 पता चल गया अब हमें इसमें देखना है कि alpha क्या है alpha क्या है nozzle या guide blade angle theta क्या है wane angle at inlet थिक alpha हमारा क्या है B1 alpha हमारा क्या है B1 और यह जो x direction उसके बीच का angle हो गया ऑर theta क्या है BR1 और यह जो theta के बीच का angle है x direction के बीच के angle है वो हो गया Similarly phi और ύटटा ठीक अब हमारे alpha का क्या नाम है alpha का नाम है nozzle या guide blade angle ठीक है तो alpha वो angle है जिस angle से guide blade guide blade क्या है यह मैं बताऊँ गाइड blade से जिस angle से पानी आखे runner की blades में टक्राना चाहए रहा है ठीक वो क्या हो गया alpha और theta क्या हो गया हमारा theta हो गया vein angle at inlet यह यह भी बेंर के ये हो गई हमारी runner's की win इसके parallel अगर अपन देखे तो क्या आता है br1 इसके surface के parallel जो होता है runner की blade के surface के parallel जो direction होती है उसी direction हमारी होती है br1 वो तो आप देख सकते है बिल्कुल direction के parallel होती है और ये जो line है ये x से x से जो angle बनाती है यह जो आपका angle होता है यह क्या हो जाता है theta ठीक है theta क्या हो जाता है Vane का angle यह यह Vane का जो surface है वो x direction से कितना angle बना रहा है और Vane के surface के parallel ही relative velocity का direction भी होता है ठीक है अब V R1 relative velocity में पता है क्या होती है दोनों velocity का माइनस करने पर हमको कहा है रिलेटिव वेलोस्टी यानि कि V R1 क्या हो जाएगी V1-U1 और V R2 क्या हो जाएगी V2-U2 U1-U2 हमें पता है हमने यहां पर U1-U2 बराबर ले रखा है यह अलग भी हो सकते हैं U1-U2 क्या हो गया पाई Dn upon 60 N क्या है जितने राउंड पर मिनट से आपके रणर की ब्लेड मूब कर रही है और D क्या हो गया डाइमीटर हो गया आपके रणर ब्लेड का अब मास क्या हो गया मास होता है रो टेंसिटी इंटू एरिया फ्रोस सेक्षन इंटू वेलोसिटी और यहां पानी किस वेलोसिटी से टकरा रहा है पानी यहां रिलेटिव वेलोसिटी से टकरा रहा है इसलिए मास क्या लेंगे रो इंटू एरिया फ्रोस सेक्षन इंटू और हमारा चोटल पानी जितना चारहा है वो क्या हो जाएगा ऑर ये पानी जो टककराओा रहा है तो फोस्ने निकलते हैं एकली पॉर्स कि हो जाएगा जैसे हमने पहले ही देखा है नेần फोर्स जोकि बहार रहा है मांस इन्टू बीलाइटो फॉक्स्टी से पानी टकरा रहा है तो V R 1 का X direction component minus V R 1 का X direction फिर से component निकलते time यानि कि relative velocity का X direction component पानी के टकराने से पहले और relative velocity का X direction component पानी का आपके runner blade से टकराने के बाद निकलते time ठीक है क्योंकि हमने पहले भी देख रखा है ये F net क्या होता है mass into V initial minus V final तो हमें V R 1 का component क्योंकि V R 1 velocity से ही पानी टकराएगा क्योंकि यह relative velocity के concept आजाएगा तो हमें टकराने से पहले V R 1 का X direction में component चाहिए और टकराने के बाद V R 1 का X direction में component चाहिए तो आपन देखते हैं V R 1 का X direction में component टकराने से पहले तो यह होगा X direction में और V R 1 का जो की V R 2 हो जाएगा उसका relative velocity का component X direction में टकराने के बाद यह हो जाएगा ठीक तो अब देखते हैं अपन तो V R 1 का X direction में component हो जाएगा V R 1 cos theta यह हो जाएगा V R 1 cos theta similarly V relative velocity का X direction में component टकराने के बाद और वो क्या हो जाएगा V R 2 cos phi ठीक है V R 2 cos phi यह है V R 2 तो यह एंगल है phi तो यह क्या हो जाएगा V R 2 cos phi तो टोटल क्या हो गया M into V R 1 cos phi minus अब देख रहे हैं हपन कि V R 2 की direction यह है यानि कि जो इसका X component आएगा जो इसका X component आएगा आपका वो यह एंगल phi है ठीक है यह एंगल phi है तो यह एंगल भी phi होगा अगर यह एंगल phi है तो यह V R 2 है तो इसका X component क्या आएगा यह हो जाएगा V R 2 cos phi ठीक यह हो जाएगा V R 2 cos phi और यह क्या है minus X direction में ठीक है यह क्या है minus x direction में है क्यों कि ये होती positive y direction और ये होती positive x direction और जो vr2 component है x direction में वो इस direction में आ रहा है यानि कि क्या हो जाएगा वो minus vr2 cos 5 ठीक है तो यानि ये हो जाएगा vr1 cos 5 minus minus vr2 cos 5 तो तो हो जाएगा vr1 cos 5 plus vr2 cos 5 जो कि यहाँ पर लिखा हुआ। थीक! अब अपन देक सकते हैं कि अपन vir1 qos5 को क्या लिख सकते हैं vir1 qos5 यह चीज को vir1 qos5 को अपन क्या लिख सकते हैं by1 minus u1 तो अपना आजाएगा vir1 qos5 v1 minus u1 कर देंगे तो अपन का क्या मिल जाएगा अपन को इतना मिल जाएगा और यही क्या है भी आर बन कॉस्फाइग इसको लिख सकते हैं यह डिस्टन्स क्या होगी हमाई अब देखें तो यह डिस्टन्स हमाई क्या होगी यही डिस्टन्स होगी भी आर टू कॉस्फाइग और यह इस डिस्टन्स के बराबर है और यह डिस्टन्स क्या है यू टू प्लस भी डबलू टू यह डिस्टन्स क्या है यू टू प्लस भी डबलू टू यानि कि भी आर cos 5 को अपन लिख सकते हैं U2 प्लस VW2 इसी को हमने लिख दिया U2 प्लस VW2 तो जो Fx, x direction में जो water door अलगाया गया final force है net force है, वो हो जाएगा M into VW1 प्लस VW2 ठीक है, इस equation से आप देख सकते हैं इस equation से आप देख सकते हैं ठीक, तो power क्या होती है power क्या होती है power होती है force into velocity ठीक है तो power हम कैसे निकालेंगे, ये force है जो की लग रहा है, तो power developed कितना हो जाएगा, M into VW1 प्लस VW2 into U यानि जिस velocity से आपकी जो blades से runner की वो move कर रही है ठीक, तो power हो जाएगा W बरावर M into VW1 प्लस VW2 into U और ये हम इसकी unit की इसमें लेंगे work done per second है ये W, ठीक अब मैंने एक दू cases और देख रखे हैं जिसमें हमारी जो plates हैं, वो move कर रही हैं, जैसे कि इसके ज़स्ट पिछले case में move कर रही थी जो vane है, यानि कि runner की blade से, वो move कर रही है तो जैसा पहला case देखा था हमने कि plates जो थी perpendicular थी लेकिन fix थी, लेकिन इस case में U direction से plate हमारी जो है move कर रही है यानि V direction यानि ये हुआ भी, लेकिन इस case में plate आपकी stationary नहीं है, वो खुद U direction से move कर रही है, यानि कि उसी formula में आप M into V की जहाँ V minus U रखतेंगे ठीक, अब अगला case देखते हैं, जो आपकी second case था, जिसमें plate आपकी एक particular angle में थी, और fix थी, लेकिन यहाँ पे plate fix नहीं है वो आपकी plate U direction से इधर move कर रही है तो same formula रहेगा V की जहाँ V minus U हो जाएगा ठीक है, similarly आपका यह case है, जिसमें V velocity से पानी आ रहा है लेकिन आपकी जो plate है वो U velocity से आँगे जा रही है, यानि जो पानी है वो V minus U velocity से टकराएगा और V minus U velocity से निकलेगा ही relative concept है relative velocity concept है, तो same formula रहेगा, वो सारे case वाला ही लेकिन इसमें V क्या है absolute velocity थी और यहाँ पर क्या हो जाएगा relative velocity ठीक, तो जो हमारा important case है, वो यह है हमारा important case यह case हमारा important है यही turbines में काम आएगा हमें इसमें ध्यान रखना है कि B1 क्या है, यानि कि पानी जिस velocity से approach कर रहा होगा B1 क्या है, यानि कि पानी जिस velocity से टकराएगा क्योंकि आपकी जो runner है, वो खुद एक end round per minute से move कर रहा है, यानि उसकी खुद की velocity होगी, फिर B1 क्या है, B1 का X direction component, यानि कि जो आपके runner की blade को motion दे रहा है, फिर BF1 क्या है, velocity का inlet velocity का F direction, बाई direction में component, जो velocity of flow बताने, जिस velocity से पानी flow हो रहा है, similarly other things, similarly आपको alpha पता करना होगा, theta पता करना होगा, जो कि दिया हुआ है, और फिर आपको ये formula ध्यान रखना है ये बार बार काम आएगा F equal to BW1 plus BW2 ठीक, ये formula हमको याद रखना है ठीक है, अब यहाँ पे Fx बरावर M into BW1 plus BW2, ये formula हमको याद रखना है, यहाँ पे M की हम value रखेंगे और हमको जो पानी दोरह, एक दार इसमें लगाया गया force है, यानि कि जो final force है पानी दोरह लगाया गया, वो हमें मिल जाएगा, यूँकि बाई direction में बाई के बाई, यूँकि पानी एक particular angle से निकल रहा है यानि उपर से भी निकलता है और इधर दूसरे साइट से भी निकलता है तो बाई component जो है वो अपने को almost valid एक दूसरे से balance कर लेते हैं इसलिए हमपन एक्स डारेक्शन के फोर्स देखते हैं फिर अपन यहां से देख लेंगे power required power क्या होता है force into velocity और पानी के जिस blade पर टकरा रहोता है उसकी u velocity रहती है इसलिए हम वहां से power निकाल लेते हैं तो हमें यह formula ध्यान रखना है यही आंगे टर्वाइन्स में काम आएगा धन्यवाद आप अपने doubts मुझे फोन पर या whatsapp के जो message पर पूछ सकते हैं धन्यवाद